जय हिंद फ्रेंड्स, कैसे हैं सभी? ओहो, आज बच्चे वेट कर रहे हैं ऑलरेडी पहले से ही। गुड। तो जो हमारे साथ जुड़ चुके हैं कशिश झा, हेलो सर। पीयूष चंडेल, जय हिंद सर। सर आज कंप्लीट हो जाएगा। हाँ भाई, इंडस वैली सिविलाइजेशन आज हो जाएगा टॉपिक, ठीक है ना, ये कंप्लीट। पायल तोमर, जय हिंद sir. Ritika Panwar, hi sir, good afternoon, बहुत बढ़िया भाई। Priyanshu, good afternoon sir ji, good afternoon. तो भैया ये बताओ कैसी चल रही है तैयारी? Good noon sir, good noon. बताओ भाई। तो कल हमने जो टॉपिक, अ, पढ़े थे, ठीक है ना, तो हमने टाउन प्लानिंग के बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है, देखा था हमने कौन सी, मुस्कान, हेलो गुरुजी, ठीक है ना, टाउन प्लानिंग के बारे में सीखा था कि हमने कौन से पैटर्न यूज कर रहे हैं, किस टाइप की वो ब्रिक यूज कर रहे हैं, ठीक है ना, कौन सी चीज कहाँ पर वो लोकेट कर रहे हैं, what is citadel, what is lower town, higher town, ठीक है ना, कि लो-, जो सिटाडेल है वो कौन सी क्लास के लिए था और जो हायर टाउन है वो किसके लिए था, ठीक है ना। तो हमने इन चीज़ों के बारे में बात करी थी। फिर हमने उनकी इकोनॉमिक लाइफ के बारे में बात करी थी कि कैसे वो ट्रेड करते थे, ठीक है ना। सर मैथ्स की बेकार चल रही है बस, और सब बढ़िया है सर जी। प्रियांशु, मैथ्स कौन पढ़ाता है? पुनीत डोगरा सर पढ़ाते हैं आपको मैथ? चलो देखते हैं, बात करते हैं इसके बारे में, ठीक है ना, क्लास के बाद डाउट लेते हैं आपका जो भी चल रहा होगा, ठीक है ना। तो इकोनॉमी लाइफ के बारे में हमने बता, अ, देखा था कि कैसे वो ट्रेड कर रहे हैं। सर हिंदी में क्वेश्चन, मुस्कान, अ, बच्चे मैं ट्राई करूंगा कि मैं हिंदी में क्वेश्चन लेके आ सकूं, ठीक है ना। बाकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, अ, जैसे भी मिलेंगे तो उसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों फॉर्मेट होते हैं, जो जैसे कि हम कल से प्रीवियस ईयर स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना, तो फिर आपकी हिंदी भी आ जाएगी उसमें। फिर हमने सोशल लाइफ देखी थी उसमें, और हमने decline of Indus valley civilisation तक हमने देख चुके हैं, ठीक है ना। और कुछ डिफरेंट साइट्स के बारे में मैंने आपको बताया था। तो आज मैं एक, अ, मिसलिनियस टॉपिक भी लेके आया हूँ, उसके अंदर पूरा इस टॉपिक का जो भी ये वाला है इसका पूरी समराइज वे में, ठीक है, कहते हैं ना कंसोलिडेटेड फॉर्म में, तो वो देखेंगे कैसे पूरा कंप्लीट हुआ है। तो आज हम स्टार्ट करेंगे अपने रिलीजन से आपके, कि कौन-कौन से गॉडेस थे, क्या सीन था उनका, कैसे लोग पूजा करते थे, वहां पर कोई और जाति थी या किसी एक सिंगल कम्युनिटी को लोग बिलोंग करते थे। Then after अपना मिसलेनियस जो मैंने आपको बताया था अभी, then after अपने previous year question, got it.
सर इंग्लिश सही रहता है। कशिश झा, बच्चे बात यह है कि इन केस अगर किसी क्वेश्चन में डिलेमा है, ठीक है ना, एक मैं चीज बता देता हूँ, इन केस अगर किसी क्वेश्चन में डिलेमा है, ठीक है, तो यूपीएससी हमेशा इंग्लिश को प्रीफर करेगा रेदर देन हिंदी, ठीक है भाई। तो ये चीज समझ लेना कि अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है, चाहे वो लैंग्वेज बेस के हिसाब से डाउट हो जाए, ठीक है, तो उस बेस में जो भी प्रेफरेंस होगी वो इंग्लिश को दी जाएगी। थोड़ा ये थोड़ा एक प्लस पॉइंट है इंग्लिश वालों को। सर वो कशिश तुम लिए ओके, पता नहीं क्या क्या लिख रहे हो यार मुस्कान। चलो हम टॉपिक, टॉपिक पे आते हैं अब। बाकी मैप ध्यान रखना भाई, कुछ इंपॉर्टेंट मैं लोकेशन बताई थी आपको, जैसे चानहुदारो है आपका, मोहनजोदारो है आपका, ठीक है, कालीबंगन, बनावली आपकी, और आपका क्या था, हड़प्पा, लोथल, ठीक है, नागेश्वर, धोलावीरा, बालाकोट कहाँ रह गया, चंबल, हम्म, ठीक है ना, ये वाला बालाकोट। और मैंने ये बताया था कि जो ये प्लेस है, okay I am talking to sir, ठीक है, टॉकिंग टेकिंग टॉकिंग, ठीक है, ये जितनी प्लेसेस हैं इसके बारे में मैं एक क्रक्स लेके आया हूँ आज, तो हम उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करेंगे उस, उस वाली स्लाइड, ठीक है ना। चलो फिर बाकी ये एक इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क कर लो भाई, क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा है, इसके ऊपर पूछ चुका है, ठीक है ना, कॉपर के ऊपर क्वेश्चन पूछ चुका है प्रीवियस ईयर उसमें, और आपके कर्नाटक कोलार माइंस जो है इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछ चुका है यूपीएससी, तो ये एक इंपॉर्टेंट है आपके लिए। हाँ, तो आज हम बात करेंगे रिलीजियस जो भी फैक्ट्स हैं इसके रिगार्डिंग। नहीं पढ़ना हिंदी में, मेरे लिए इंग्लिश ही सही है, ठीक है, सबका अपना अलग अलग प्रेफरेंस है, ठीक है। तो भाई रिलीजियस की मैंने कल आपको एक बताया था कि जब आप क्या, जब, अ, जो वहां पर जो, अ, पूजा होती थी, एक तो थी आपके मेल, ठीक है, एक आपके फीमेल, ठीक है ना, दो अलग अलग गॉडेस थे, तो उसके बारे में बताया गया। जो आपके चीफ मेल थे, चीफ मेल थे डाइटी किसके थे, जो मेल में वो थे आपके पशुपति, प्रोटो शिवा, ठीक है, जिसको हम मार्केट में लॉर्ड शिवा कहते हैं, ठीक है, represent in the seal as sitting in yogic posture, ठीक है ना, योगिक पोस्चर मतलब ध्यान मुद्रा में, ठीक है, with three face and two horns. तो यूपीएससी ने एक स्टेटमेंट I think मेरे हिसाब से 2013 में एक, एक स्टेटमेंट बनाया था इस क्वेश्चन के ऊपर कि जो प्रोटो शिवा है उनकी जो सील के ऊपर क्या नाम है, जो उनकी फोटो है वो किस फॉर्म में है, ठीक है ना। तो उसके लिए मैं एक फोटो लाया हूं कि आप बहुत अच्छे से इस चीज को रिमेंबर करें। ये वाली, ये है आपकी प्रोटो शिवा की फोटो, ठीक है, ये बैठे हैं ध्यान मुद्रा में लॉर्ड शिव, और इसके आसपास जो भी राइनोसोर हैं ये अलग अलग तरह के एनिमल्स हैं, ठीक है। ही सराउंडेड बाय फोर एनिमल, कौन कौन से हैं यहाँ पर? एलिफेंट है, tiger, rhino and two horn. Got it, clear है भाई? तो ये इंपॉर्टेंट मार्क है कौन कौन से जानवर हैं। मैंने आपको कल बताया था वहां पर, आ, क्या नाम है, जब हम आईवीसी के बारे में बात कर रहे थे कि यहाँ पर कुछ चीज ऐसी है जो हमें नहीं मिली थी। जस्ट फॉर द एग्जाम्पल की मैं बात कर रहा, मैंने बताया था लायन, ठीक है, लायन के एविडेंस नहीं मिले हैं। सेकंड चीज, मेटल में आयरन जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आयरन की भी खोज यहाँ पर अब तक नहीं हुई थी। गॉट it भाई, क्लियर है यहां तक? प्रियांशु क्लियर सर, बहुत बढ़िया भाई, ठीक है। अब बात करते हैं फीमेल डाइटी की। तो जो चीफ फीमेल डाइटी थी उनको क्या कहते थे? Mother goddess, represent in a terracotta figurine, ठीक है ना। लिंगा वर्शिप वाज प्रिवेलेंट, लिंग जो लिंगा है आपका, ठीक है, जो लिंगा वर्ड जो प्रोमिनेंट हुआ है जो वो है आपका मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, जो हम जिस शिवलिंग की आज की डेट में पूजा करते हैं, ठीक है, तो वो भी कहीं ना कहीं उसी का है। तो ये फ्रॉम the ancient time से हम ये सब, ये सब चीज चलती आ रही हैं। Tree and the animal were also worship by the Harappa, ठीक है। जब आप जैनिज्म एंड बुद्धिज्म पढ़ेंगे तो आप वहां भी देखेंगे कि वहां पर नेचुरल वर्शिप जो है उसको ज्यादा महत्व दिया गया है as compare to idol worship के लिए, ठीक है ना। इन केस अगर मैं एक क्वेश्चन बताऊं, डाइटी का मीनिंग होता है भगवान जिसको हम पूजते हैं, ठीक है। अब एक बात बताओ, अगर मैं एक चीज पूछूं कि यहाँ पर, अ, इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर जो आइडल वर्शिप है, मतलब मूर्ति पूजन होती थी नहीं होती थी, इसके बारे में मुझे एक कोई बताया, हाँ, हाँ या ना में कोई आंसर देगा, ठीक है। मूर्ति पूजा होती थी या नहीं होती थी, ठीक है। एक क्वेश्चन मैंने पूछा है कि अगर इनकेस यूपीएससी आपसे पूछ लेता है किसी स्टेटमेंट में कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर जो आपकी आइडल वर्शिप थी वो होती थी नहीं होती थी, तो उसके बारे में कोई बताएगा मेरे को आंसर? <coughs> बताओ भाई, कैसे ढीले पड़ रहे हो? खाना तो खा लिया होगा। डाइटी का मीनिंग एनीबडी? यार रिस्पॉन्स कर दिया करो, बराबर बोला है मैंने, रिस्पॉन्स करते रहे करो, इससे इंटरेक्शन बना रहेगा तो पढ़ाने में मजा भी आएगा और आपको भी कॉन्सेप्ट क्लियरिटी चलती रहेंगी साथ के साथ।
मिशन खड़गवासला भाई, यस सर, बहुत सही भाई, एक ही आंसर आया है भाई इतनी देर में। कैसे भाई सो रहे हो क्या? तो बिल्कुल भाई आइडल वर्शिप आपके सामने ही है, पशुपति, प्रोटोशिवा, ठीक है, एंड आपकी जो मदर गॉड गॉडेस है आपके उनके बारे में भी है, ठीक है। अगर हम मदर गॉडेस की अगर एक, एक उसकी प्रतिमा की बात करें कि एक फोटो है आपका या एनसीईआरटी बेस्ड फोटो है आपका, तो आप देख सकते हैं, ठीक है ना। और ये जो इनकी जो सील है या फिर जो इनकी जो प्रतिमा है वो कहाँ से मिली थी, वो आपके हड़प्पा की जब एक्सहिबिशन करे थे तो वहां से आई थी, ठीक है ना। तो ये पूछ रहे थे कि कौन सी चीज़ कहाँ मिली थी। बाकी मैं जो आगे बताया था एक क्रक्स है, उसमें हम आगे बात करेंगे इसके ऊपर, ठीक है। Tree and animal, tree and animal were also worship by the Harappa. तो नेचुरल वर्शिप का भी यहाँ पर जो चलन था वो था, ठीक है, होती थी सर, बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर हमने एक चीज हमें पता चली कि यहाँ पर जो आपके आईवीसी है, यहाँ पर आइडल वर्शिप साथ में आपके नेचुरल वर्शिप को भी वो लोग महत्व देते थे, ठीक है। <coughs> जैसे अगर हम किसी ट्राइबल एरिया की बात करें या किसी ट्राइब की बात करें जो नोमेडिक ट्राइब है, तो वो आज की डेट में भी कहीं ना कहीं हद तक अपने जैसे आ, किसी एक नॉर्मल जो लोकल गॉड होंगे उनके उनके बारे में पूजा करेंगे वो, ठीक है, चाहे वो किसी सूरज को माने, किसी नदी को माने। तो आज की डेट में भी वो प्रथा चल रही है कि हम सूर्य देवता को जल देते हैं और गंगा जी में जब जाते हैं तो वहाँ पर अपने हिसाब से जल से उनका जो भी अभिषेक टाइप करते हैं, ठीक है। एक चीज they believe, ये क्वेश्चन I think SSC में आया था, they believe in ghost and evil forces, मतलब वो भूत प्रेत के बारे में भी विश्वास रखते थे और उनका जो उपाय था जो आपके एमुलेट से, इसको भाई कहते हैं ताबीज, ठीक है। तो वो वो उनका जो मानना था कि ये था कि ताबीज से वो गोस्ट और इविल से अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भाई आपका रिलीजियस का आपका फैक्ट है, इससे ज्यादा रिलीजियस फैक्ट आपके किसी भी एनडीए या किसी डिफेंस एग्जाम के अंदर इससे ज्यादा नहीं पूछा जाएगा। क्लियर है भाई यहाँ तक? तो आगे बढ़े। प्रियांशु क्लियर? बहुत सही, फोटो देख लिया हमने, ठीक है। अब कुछ मिसलेनियस टॉपिक के बारे में बात करेंगे भाई। जो हमने पढ़ा है कल से लेके आज तक, उसका एक पूरा जो एक छोटे एक फॉर्म में ना आपको यहां समझ आएगा, तो इस पे बहुत ध्यान देंगे क्योंकि मेजर क्वेश्चन चाहे आप किसी एसएससी एग्जाम के लिए, ठीक है, या फिर आपको अगर यूपीएससी में तो एलिमिनेट करने के लिए, या फिर जो भी बच्चे अग्निवीर के अंदर आइदर एयरफोर्स, नेवी, army के अंदर ट्राई कर रहे हैं, तो उनके लिए भी ये कुछ इंपॉर्टेंट क्रक्स है, ठीक है। तो ये एक बहुत, मैं कहता हूँ वेरी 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 इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए।
<coughs> जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है, ठीक है, जो इसका मेजर सेटलमेंट था वो किस रिवर के पास में था, ये क्वेश्चन you SSC ने कितनी बार रिपीट करा है मुझे भी नहीं पता। तो इसका आंसर है सरस्वती, ठीक है ना। तो जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है इसके जो near by settlements, major settlement जो थे वो आपके सरस्वती के पास थे। एक मैप के थ्रू मैप दिखाते हैं इसके बाद, ये इंपॉर्टेंट मार्क करना है इसको, क्योंकि कुछ चीज बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट है उनको हम देखेंगे कौन सी साइट किस रिवर के पास में है। सेकेंड चीज, IVC belong to chalcolithic. Chalcolithic मतलब कोई बता सकता है चालकोलिथिक का मतलब? मतलब copper age and bronze age. तो यहाँ पर दो जो आपके कहते हैं आपके जो मेटल थे कौन कौन से, कॉपर एंड ब्रॉन्ज, इनका मतलब हमने आइडेंटिफाई कर लिया था और आयरन वाज not discovered या अननोन था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज आप मार्क करेंगे कि फ्रॉम the वैदिक कल्चर, जब हम वैदिक कल्चर के बारे में हम बात करते हैं तो वहां से हम देखें कि वहां से आयरन का आविष्कार स्टार्ट होता है और कहीं ना कहीं जो आयरन है इसका ही महत्वपूर्ण ये रहता है कि जो आपके मौर्यन साम्राज्य आपका वो इतना पावरफुल बन जाता है, ठीक है ना। कॉपर है, बिल्कुल सही बात है। कैपिटल सिटी कौन कौन सी थी, मैंने कल ही बताया था आपकी हड़प्पा एंड मोहनजोदारो आपकी कैपिटल सिटी थी, ठीक है। पोर्ट सिटी आपकी लोथल थी, बालाकोट थी आपकी, लोथल, बालाकोट एंड सुतेकेंदर, सुताकेंदर, सुताकेंदर, अजीब ही नाम है इसका, ठीक है ना। तो ये पोर्ट सिटी थी आपकी। ये तीन इंपॉर्टेंट एसएससी ने अभी तक जो मेजर क्वेश्चन बनाए हैं आपके, या फिर आर्मी जीडी के लिए जो लोग तैयारी कर रहे हैं, तो मेजर आपके बालाकोट के ऊपर उन्होंने काफी क्वेश्चन बनाए। I think, uh, तीन साल मैंने क्वेश्चन देखे तो इस पे क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। कुछ साइट्स जो इंडिया में है और जो कुछ साइट जो पाकिस्तान में है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन फॉर्म हो जाते हैं और नॉलेज बढ़ाने के लिए भी बहुत अच्छी चीज है ये। तो जो साइट इंडिया के अंदर थे, गॉट it, जो साइट इंडिया के अंदर थे वो थे लोथल, कालीबंगन, बनावली एंड धोलावीरा, ठीक है। तो आप एक चीज ध्यान रखेंगे, जो साइट इंडिया के अंदर थी वो थी लोथल, कालीबंगन, बनावली एंड धोलावीरा। और जो साइट पाकिस्तान में थी वो आपकी हड़प्पन साइट थी, मोहनजोदारो थी एंड चानहुदारो थी, ठीक है। इसको हम एक मैप की तरह समझें। हम्म, इरेज ऑल लिंक। देखो भाई, ये आपका अभी करंट इंडिया है आपका, ठीक है भाई, क्लियर है यहां तक? मोहनजोदारो पाकिस्तान, ठीक है, बालाकोट पाकिस्तान, चांदहुदारो पाकिस्तान, हड़प्पा पाकिस्तान। क्लियर है भाई? तो ये है भाई मैप की इंपॉर्टेंस। इन केस अगर क्वेश्चन आ रहा था और आपने कहीं मैप नहीं देखा होगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। अब सेकंड चीज इंडिया में धोलावीरा, लोथल, नागेश्वर एंड आपका कालीबंगन, बनावली। जो आपकी राखीगढ़ी है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन की सबसे बड़ी साइट है, ठीक है ना। एक ये इंपॉर्टेंट चीज मार्क कर लें। क्लियर है भाई? प्रियांशु क्लियर है, बहुत सही, मिशन खड़े हुआ क्लियर है, बहुत बहुत बढ़िया भाई, ठीक है भाई। तो जो इंडियन साइट थी वो हमने देख ली और जो साइट पाकिस्तान के अंदर थी वो हमने देख ली। Next slide, Harappa site was discovered by Dayaram Sahni, ठीक है। तो ये मतलब अब बहुत बेसिक चीज हो गई है, बहुत पहले पूछा था क्वेश्चन और ये 1921 के में इसका डिस्कवर किया था, ठीक है। तो दयाराम साहनी जो साहब थे आपके, उन्होंने हड़प्पन साइट का डिस्कवर किया था। और सेम आपका मोहनजोदारो जो है आपकी वो आर डी बनर्जी साहब ने करी थी 1922 में, ठीक है ना। तो किसी एक को याद कर रख लो, एक अगली साल ही डिस्कवर किया था। गॉट it, clear है भाई? Kashish Jha, John Marshall, DG for director general of ASI archaeology survey of India, who discover the Indus valley civilisation, ठीक है ना। तो जो फर्स्ट डीजी थे वो कौन थे आपके? अलेक्जेंडर चुकिंगम, ठीक है। और वो DG of ASI archaeology survey of India जिसने आईवीसी की खोज करी थी, तो वो थे जॉन मार्शल। भाई पॉइंट क्लियर है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला, जॉन मार्शल वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्लियर है भाई? चलो फिर religious belief of Harappan people क्या था उनका? जब people of this civilisation worship many gods and goddess, important चीज मार्क करेंगे। अब यहां से क्या बात चली हमें कि यहां पर proto Shiva and mother goddess के अलावा और भी गॉड थे। गॉट it? तो जो हम कहते हैं ना कि हमारे जो हिंदू, अ, अपना उसमें बहुत सारे देवी देवता हैं, तो वो प्रथा पहले से चलती आ रही है। दे वर्शिप लॉर्ड शिवा, जो आपके प्रोटो शिवा हैं, mother goddess, animal, bird, tree and sun, animal, bird, tree and sun. एक चीज और यहां से क्या बात चली, आइडल वर्शिप तो है ही है, साथ में नेचुरल वर्शिप भी है साथ में, ठीक है। तो जो आपके सन है और आपकी विंड है आपकी, और क्या मून, वाटर, ईटीसी, जो भी, अ, जो पंच तत्व हैं उन सबको भी मतलब एक तरह से क्या कहते हैं, इंपॉर्टेंस दी गई है यहाँ पर, तो उनकी भी वर्शिप करी जाती थी। Caste system was not present in this society, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मार्क कर लेंगे इसको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो जो मैंने आपको बताया था कि कास्ट सिस्टम के ऊपर कभी एक क्वेश्चन आया हुआ है, तो कास्ट सिस्टम वहां पर नहीं था, ठीक है ना, सोसाइटी के अंदर। तो आईवीसी के अंदर कास्ट सिस्टम नहीं था। एक चीज मैं और बताता हूं, जब आप वैदिक कल्चर में पढ़ते हैं आपका, ठीक है, तो ऋग्वैदिक तक आपका सब ठीक था। आफ्टर ऋग्वैदिक, ऋग्वैदिक सबसे पुराना वेद है अपने, अपने उसका, उसके बाद से आप कास्ट सिस्टम के बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ये, ये चीज इंपॉर्टेंट है, जो कास्ट सिस्टम था वह नहीं था। All people live together with mutual love, mutual love and understanding. Women held high position और रैंक इन द सोसाइटी। फिर वही बात, जो वुमेन्स थी उनकी क्या नाम है, जो उनका औहदा था वो ऊपर था, कहां पर, इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर। सेम ऋग्वैदिक काल तक भी आप देखेंगे कि जो वुमेन है वो काफी प्रोमिनेंट और अपने अच्छे रैंक के अंदर पोजीशन थी सोसाइटी के अंदर। गॉट it, clear है भाई यहां तक सबको? प्रियांशु, अंशु, ये ओ आर एम मतलब समझा नहीं मैं आपकी बात, क्या है ये आपका? अंशु नायक, ओ आर एम, भाई ये शॉर्ट फॉर्म क्या है ये? कोई डाउट है तो बताओ भाई, क्लियर है यहां तक? सॉरी। अब ये कुछ साइट के बारे में एक क्रक्स, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। दो ही बात, या तो क्वेश्चन आएगा या फिर एलिमिनेशन के काम आएगा। दो चीज हमेशा याद रखना, अपने कॉन्सेप्ट को इतना शार्पन करो, अपनी नॉलेज को, कि या तो कॉन्सेप्ट आएगा उसके ऊपर क्वेश्चन, या फिर अगर क्वेश्चन आता है तो आप एलिमिनेट कर पाए वहां पर। गॉट it भाई? तो ये आपकी आठ साइट है। अब कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज देखते हैं जहां बहुत ज्यादा क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं। फर्स्ट चीज हड़प्पा के बारे में बात करते हैं, just for a minute, have some.
ठीक है, हड़प्पन के बारे में बात करें तो भाई वर्जिन गॉडेस यहाँ से फाउंड हुई थी। मतलब ये वो चीज है जब हमने एक्सकेवेट, जब साइट पे खुदाई करनी स्टार्ट करी हमने जिस एरिया में, पीवाईक्यू कराओ सर, नितिन गोस्वामी दो मिनट दीजिए भाई, करवाएंगे पीवाईक्यू भी, ठीक है भाई। ये चीज ना, यही चीज आपकी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछी गई है कि कौन सी चीज से कौन सी साइट से कौन सी चीज मिली है। तो एक बार रिवाइज ही कर लो करने से पहले, फिर देखते हैं मैदान में कितने हैं, ठीक है ना। टेंशन मत लो यार, सब चीज करवाई जाएगी यहाँ पर। Stone symbol of lingam, clay figure of mother goddess, mark कर लें भाई, ये सारी आपकी एनडीए में चीज पूछी गई है आपकी, ठीक है। और सिक्स ग्रेनरीज इन अ रो, जिस, आ, आप सभी में से किस कुछ लोगों ने टेरिटोरियल आर्मी के बारे में नाम सुना होगा, तो दो हज़ार उन्नीस में क्वेश्चन आया हुआ है इसके बारे में, टेरिटोरियल आर्मी के अंदर, इसमें सीधा फॉर अ टेम्परेरी थ्री मंथ्स के लिए आपके लेफ्टिनेंट जाते हैं, ठीक है ना। तो उसके अंदर ये सिक्स ग्रेनरीज इन अ रो उसके बारे में पूछा गया, ठीक है। सेकेंड चीज मोहनजोदारो के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर ग्रेट बात जो मैंने बताया था कि किसी स्पेशल, स्पेशल रिचुअल्स के लिए, मतलब कोई एक होता है स्पेशल ओकेजन, जैसे कोई तीज त्योहार है, नहान है, तो उस पर ये यूज होता था, ठीक है ना, मोहनजोदारो में। पशुपति प्रोटोशिवा की सील यहाँ से मिली थी, ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल यहाँ से मिली थी आपको। Then after आपकी स्टेटाइट इमेज ऑफ बियर्ड मैन, एक दाढ़ी वाले आदमी की एक मूर्त मिली थी, ठीक है ना, तो वो भी आपके मोहनजोदारो से मिली है। I think ये वाला, ये आपके एनडीए में क्वेश्चन आया हुआ है इसका वाला कि कहाँ से बियर्ड मैन की इमेज मिली है, ठीक है। Third Chanhudaro, city without citadel, तो ये कुछ एक्सेप्शन है यहाँ पर, ठीक है ना, जैसे चांदहुदारो में हो गया, और एक और है, हाँ बनावली में लैक ऑफ सिस्टमेटिक ड्रेनेज, तो ये दो चीज इंपॉर्टेंट हो गई यहाँ पर, ठीक है। तो चांदहुदारो में city without citadel important mark करेंगे इसको। टेराकोटा और बुलक कार्ट इंपॉर्टेंट लिपस्टिक ये हमें वहां से मिले थे, ठीक है। टेराकोटा और बुलक कार्ट को ज्यादा इंपॉर्टेंट मार्क करो, इंपॉर्टेंट और उसको तो रहने दो भली, ठीक है। फिर बात करते हैं लोथल की। डॉकयार्ड, राइस हस्क भाई very very important, fire altars, shell ornaments makers, ठीक है। क्लियर है भाई यहां तक? प्रियांशु, नितिन, बहुत बढ़िया भाई। कालीबंगन, अब कालीबंगन से क्या ये नाम याद आ रहा है आपको? Kali for black, Bangan for bangles. तो ब्लैक बैंगल्स भी यहां से मिले गए थे, मैं मेंशन करना भूल गया था, और उसी पे इस साइट का नाम रखा गया, इस उसी एविडेंस पे। तो प्लो फील्ड मिला है भाई यहां से, डेकोरेटेड ब्रिक मिली है आपको, और व्हील्स मिले हैं आपको, ठीक है। अब याद रखने के लिए जहां प्लो है भाई ऑब्वियस सी बात है वहीं पर व्हील्स मिल सकते हैं।
<coughs> क्लियर है भाई यहाँ तक? सर सिटाडिल मीन्स क्या होता है? बहुत सही क्वेश्चन है, शायद आप कल की क्लास में थी या नहीं थी। एक चीज मैं बताता हूँ आपको, हाँ इधर देखते हैं। कल मैंने बताया था कि भाई जो आपका जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है वो आपके जो रहा लोग रहते थे वो दो पार्ट में डिवाइड था। जस्ट फॉर एग्जांपल हम आपकी चीज़ समझाते हैं, ठीक है। एक छोटा क्लास था जो छोटा एरिया है और वो थोड़े हाई सरफेस पे एस्टेब्लिश है, मतलब थोड़े ऊंचे एरिया पे, ठीक है ना। एक बड़ा एरिया है वो थोड़े लोअर एरिया में है, ठीक है। तो जो आपका हाई एरिया था, जो आपका उठा हुआ जहां लोग रहते थे, उसको कहते थे सिटाडिल, ठीक है। अब सिटाडिल का असली में जो मेन ओरिजिन एस्टेब्लिशमेंट का जो मेथड है बैकग्राउंड में, मैं वो बता देता हूँ। भाई एक बात बताओ, जब कोई किंग रहता है कहीं पर, ठीक है, तो वो थोड़ा लोअर क्लास से थोड़ा अलग रहता है, ऑब्वियसली बात है, सब गॉट it कर रहे हैं ना इस चीज को। तो जो उस टाइम की मर्चेंट क्लास थी आपकी, मर्चेंट क्लास थी, बिल्कुल रितिका ने सही बताया, हाई एरिया जो था, जो मर्चेंट क्लास थी या फिर जो थोड़े दबदबे वाले लोग थे वो सिटाडिल में रहते थे। तो सिटाडिल वो एरिया है आपका जो एक हायर उस पर सिचुएटेड है। जस्ट फॉर एग्जांपल आप इस मैप से समझेंगे, ये आपका सिटाडिल वाला एरिया है। सिटाडिल इसका अगर अगर कवरेज की बात करें, कवर एरिया कम है, ठीक है, पर इसकी हाइट ज़्यादा है। इसी के अपोजिट जो लोकल लोअर टाउन था उसका स्पेस ऑक्यूपाई ज़्यादा है, पर जो उसका लैंड सरफेस है वो लो, लोअर पे है। क्लियर है भाई यहाँ से? आ, क्या नाम था उनका, कशिश झा। क्लियर है भाई यहाँ से? तो small area and high altitude पे जो सिचुएटेड है वो आपका सिटाडेल है। लार्ज एरिया और लो एल्टीट्यूड पे सिचुएटेड है वो आपका लोअर टाउन है। क्लियर भाई यहाँ तक? बहुत बढ़िया, क्लियर भाई। क्या नाम है, आ, कशिश? चलें फिर, ठीक है। फिर आप क्या आते हैं बनावली के बारे में बात करते हैं हम। Lack of systematic drainage system and toe plough. जब हम इंडस वैली सिविलाइजेशन में हम बात करते हैं किसकी, आपकी ड्रेनेज सिस्टम की। सर कल मेरा फोन में भी खत्म हो गया था, ठीक है। ऋतिका, ऋतिक शर्मा बहुत बढ़िया, welcome, ठीक है। तो जो आपका, जो आपका क्या नाम है, इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिविलाइजेशन के अंदर जो ड्रेनेज सिस्टम था वो कैसा था, एक बार उस पर थोड़ा गौर करते हैं। तो सारा जो सिस्टम था वो एक तरह से पूरा एक कवर था, किससे, ब्रिक से और बड़े शेल्टर से, ठीक है। जैसे कि ये नाली आ रही है, ठीक है, अगर ये सपोज ड्रेनेज सिस्टम है, हम देखते हैं एक पिट होल्स होते हैं ऐसे ऐसे, देखे होंगे ना आपने, आपके घर के वहाँ किसी सोसाइटी में ऐसे लगे रहते हैं नाली के ऊपर, तो पूरा कवर था। नमस्कार Kashish ji, Hrithik Sharma and high class, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो जो आपका ये वाला रीजन था पूरा एक तरह से अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम था।
Got it? तो जो आपका बनावली जो आपकी साइट है वहां पर लैक ऑफ क्या था, सिस्टमेटिक ड्रेनेज सिस्टम था। जो ड्रेनेज सिस्टम था वहां पर थोड़ा बहुत लैक था उसका। फिर धोलावीरा की हम बात करते हैं, यूनिक वाटर हार्नेसिंग सिस्टम, ठीक है। और एक यहाँ पर एक धोलावीरा में आपको क्या मिला था, एक वाटर रिजर्वायर भी मिला था। और ये अकेली साइट थी जो तीन पार्ट के अंदर डिवाइड थी, तो वेरी इंपॉर्टेंट। क्लियर भाई? ऋतिक शर्मा यस सर। और शुता गेंदोर में आपको क्या मिला था, bones of horse and pot burials. Clear है भाई? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं जहां से कुछ हमें इंपॉर्टेंट चीज मिली थी, और बेसिकली क्वेश्चन आपके इन्हीं चीजों में से पूछे जाते हैं। जैसे मैंने आपको एक चीज बताई थी कल, एक क्वेश्चन बताया था जो आपका NDA 1 2021 में आया था। क्वेश्चन क्या था कि वो कौन सी साइट थी जहां पर आपके शेल ऑर्नामेंट्स के लिए फेमस थी। तो उसके कौन कौन से थे, एक तो आपका कौन था, एक तो कौन सा था आपका, इसमें तो अभी है ही नहीं शेल्स के लिए। एक आपका था, अ, नागेश्वर और एक आपका बालाकोट था, ठीक है ना। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट साइट्स होती है ना उनके ऊपर ही क्वेश्चन हमें ज्यादातर फॉर्म होते हैं, ठीक है। या फिर कुछ एक्सेप्शन है, जैसे यहाँ पर सिस्टमेटिक ड्रेनेज सिस्टम नहीं है, यहाँ तीन साइड डिवाइड है, यहाँ पर मतलब पूरा जो साइट है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड है, ठीक है। तो ऐसी चीजों के ऊपर मेजर जो एक्सेप्शन हो जाते हैं क्वेश्चन यहाँ फॉर्म होते हैं इंडस वैली के लिए। अब नॉर्मल और जेनरिक सी बात है कि भाई पढ़ने के लिए आईवीसी के अंदर बहुत सारी चीजें हैं, पर क्वेश्चन कहाँ बना है? बिल्कुल नितिन गोस्वामी बालाकोट, सही बात भाई। Mohenjodaro the largest site of Indus Valley Civilisation, ठीक है, लार्जेस्ट साइट है। और लार्जेस्ट इंडियन साइट जो थी आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन की, वो राखगिरी है, वो इंडिया में सिचुएटेड है। गॉट it भाई? तो यहाँ तक जो इंपॉर्टेंट साइट और कुछ उसके वो कंप्लीट होते हैं। फिर हम बात करते हैं common feature of major site. भाई अब ये बताओ यहाँ तक किसी कोई दिक्कत? <coughs> फिर आगे बढ़ते हैं। नागेश्वर एंड बालाकोट, बिल्कुल सही बात ऋतिक शर्मा। यहाँ तक कोई दिक्कत है तो बताओ, नहीं तो फिर आगे चलते हैं, क्लियर करते हैं इसको। शॉर्टेड है सर, हिंदी मीडियम अमन बी। भाई पढ़ा तो हिंदी में ही रहा हूँ यार, अब बता दिया ड्रेनेज सिस्टम क्या होता है। चलो भाई और ट्राई करते हैं। अब कुछ फीचर देख लेते हैं मेजर सिटीज की। सिस्टमेटिक टाउन प्लानिंग था, मतलब जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम समझे ग्रेटर नोएडा आप सभी लोगों ने देखा होगा, वो एक वेल प्लान्ड सिटी है, मतलब उसको टोटल जो पूरा है वो मैपिंग के थ्रू बनाया गया है। आर्किटेक्ट बैठे हैं प्रॉपर, उसको मैपिंग के अंदर उस एक देखा है, उसको विजुअलाइज करा है, then after उस साइट का निर्माण करा गया, मतलब उस सिटी का, ठीक है। तो वही वही चीज बता रहे हैं, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन था वो पूरा एक तरह से सिस्टमेटिक टाउन प्लानिंग का था, ठीक है। ग्राइड सिस्टम था आपका, ग्राइड सिस्टम बोले तो ये वाला 90 डिग्री वाला, ऐसे ओवरलैपिंग नहीं होते थे, सारे घर एक सीक्वेंस में थे, ठीक है। यूज ऑफ बर्न्ट ब्रिक मतलब पक्की ईंट को यूज करते थे वो लोग, कहां पर? In the construction underground drainage system. तो मैंने आपको एक चीज बताई थी, जो घर बनते थे वहां पर वो आपकी कच्ची ईंट से बनते थे, और जो आपका ड्रेनेज सिस्टम था वो आपकी पक्की ईंटों से बनाया जाता था, ठीक है। गेंट रिजर्व वाटर रिजर्वायर भी वो लोग बनाते थे, धोलावीरा के अंदर मिला था। फोर्टिफाइड सिटाडिल, ठीक है, तो फोर्टिफाइड मतलब किलाबंदी, और सिटाडिल मैंने बता दिया कौन सा एरिया होता है जहां पर हाई एल्टी कम स्पेस वाला, ठीक है। एक्सेप्शन चांद हुदारो, ये बन गया इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए कि भाई साहब कहां पर फोर्टिफाइड नहीं था, तो चांद हुदारो में फोर्टिफाइड नहीं था system. Got it. Main crops कौन कौन सी थी भाई वहां पर? Wheat, barley. Evidence of cultivation मतलब जहां पर खेतीबाड़ी होती थी उसके एविडेंस कहां से? लोथल से मिले हैं आपको, और आपके रंगपुर से मिले हैं जो आपके गुजरात में सिचुएटेड है, ठीक है। तो जो आपके पूछते हैं ना राइस, कल्टीवेशन ऑफ राइस के जो एविडेंस है वो आपके लोथल से मिले हैं। क्लियर भाई यहां तक? किसी कोई डाउट बताओ भाई। सर हिंदी मीडियम के notes please. Aman sir try करेंगे, बिल्कुल हो सकता है तो। इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो लोग थे उन्होंने सबसे पहले कॉटन प्रोडक्शन किया था कहां पर? विश्व के अंदर। यूएसए ने जब बोला था कि क्या नाम है कि सबसे पहले जो कॉटन है कल्टीवेशन वो हम लोगों ने करा है, पर ये गलत है। हमारे जो आपके जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो लोग थे, आप समझो इतने एंशिएंट, मतलब जब उनकी लैंग्वेज भी हमें नहीं पता किस लैंग्वेज में वो लोग बात करते थे, उन लोगों ने कॉटन प्रोडक्शन के स्टार्ट कर दिया था। एंड सर रंगपुर से भी, ठीक है, बहुत सही, ठीक है ना। एनिमल्स कौन कौन से मिले थे भाई? Sheep, goat, humpless bull, buffalo, boar, dog, cat, pig, fowl, deer, tortoise, elephant, camel, rhinoceros, tiger, ठीक है भाई। तो एनिमल्स इंपॉर्टेंट, एक्सेप्ट कौन सा नहीं था? लायन नहीं था, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है भाई। लायन का कोई एविडेंस नहीं था और आयरन का कोई एविडेंस नहीं था, ये दो चीज मार्क करना इंपॉर्टेंट है ये। क्लियर भाई यहां तक? कशिश जा, लोथल एंड रंगपुर।
क्लियर है भाई यहाँ तक सबको? बताओ फिर आगे चलते हैं। चलिए भाई, तो हमारा हो गया सेशन कंप्लीट। अब टाइम है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की। बताओ भाई यहाँ तक किसी टॉपिक में किसी को कोई दिक्कत हो तो बताओ, देन आफ्टर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे चलते हैं। क्लियर? चलिए फिर लगाओ भाई रिपीट क्वेश्चन, कल भी कराया था आज फिर करा देते हैं, कुछ बच्चे नए जुड़े हैं हमारे साथ। <coughs> बताओ भाई, Which one of the following Harappan site was specialized center for making shell object? Harappan सभ्यता की वो साइट जो आपकी किसके लिए स्पेशल थी? शेल मेकिंग ऑब्जेक्ट के लिए। तो भाई ऑप्शन है आपके लोथल, बालाकोट, अमरी एंड कोट दीजी। बताओ इसका आंसर क्या होगा भाई? बालाकोट, बालाकोट। सेकेंड साइट कौन सी थी भाई? दो साइट का मेंशन मैंने आपके बारे में आपको बताया था और, और पढ़ाया भी था, तो दूसरी साइट कौन सी थी? चलो इसका आंसर तो बी है, ठीक है। दूसरी साइड कौन सी थी उसका आंसर भी दो मेरे को। एक तो बालाकोट है ही है, सेकंड साइड कौन सी थी? कशिश झा बिल्कुल सही, बालाकोट। रितिका गुड, ऋतिक शर्मा क्लियर है सर, बहुत बढ़िया भाई। सेकंड साइड का नाम बताइए कृपया। और भाई यार कंटेंट लेकर थोड़ा चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक वाइक बढ़ाओ भाई। मतलब बोलेंगे तो लाइक बढ़ेंगे, बताओ, नहीं बोलेंगे तो लाइक भी नहीं करोगे। ये नागार्जुन किसने लिखा है मेरे भाई? नागार्जुन नहीं है, नागेश्वर है। बिल्कुल रितिका सही है, <laughs> नागार्जुन नहीं है भाई, नागेश्वर है वो, ठीक है। तो इसका आंसर है आपका बी। बताओ भाई सेकंड क्वेश्चन, टेरिटोरियल आर्मी 2018, Which metal was unknown in Indus Valley Civilization? Gold, silver, copper, iron.
मिशन खड़कवासला कह रहे हैं बी सिल्वर। यार क्या यार, नितिन गोस्वामी ने बता दिया आंसर, बहुत सही। मिशन खड़कवासला ए गोल्ड। भैया कहाँ कहाँ हो खड़कवासला साहब, कहाँ पर हो? बताया ना भाई, ऑर्नामेंट्स वो लोग पहनते थे, इयरिंग्स पहनते थे गोल्ड की, शेल्स मिले तो अभी ज्यादा गोल्ड तो होगा नहीं। सर एक स्लाइड हिंदी मीडियम प्लीज, एक स्लाइड। अमन जी कल से ट्राई करेंगे, बिल्कुल आप कल से आप निराश नहीं होएगा, आज एडजस्ट करें, कल से ट्राई करेंगे। पर मैं हिंदी में बताता रहा हूँ भाई साथ के साथ। ये पूछा है कि कौन सा ऐसा धातु है जो आपके इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर नहीं मिला था, तो कौन सा ऐसा धातु जो आपके सिंधु घाटी की सभ्यता के अंदर नहीं मिला था? तो सोना है, चांदी है, तांबा है और लोहा है भाई। चलो हिंदी में बता दिया आपको, अब बताओ आंसर इसका। मिशन खड़कवासला डी। तो भैया पहले ए क्यों बोल रहे थे सर? बी वन का था, बी वन का था। कौन सा बी वन का था मेरे भाई? अच्छा फर्स्ट का बी था, अच्छा अच्छा ठीक ठीक ठीक, आयरन सर, ठीक है भाई, आयरन बिल्कुल सही बात है, आंसर आयरन है इसका। बताओ भाई क्वेश्चन नंबर थर्ड, थोड़ा ट्रिपी क्वेश्चन है, ट्राई करो फिर मैं बता ही दूंगा। सिंधु घाटी की सभ्यता की जो स्क्रिप्ट है वो किस भाषा में है? खरोष्ठी स्क्रिप्ट में है भाई, ब्राह्मणी है, बोसोपेडोन है आपकी, या फिर नन ऑफ the above है? बताओ भाई लोगों। नितिन गोस्वामी टू, भाई टू क्यों बताया, कोई आइडिया? भाई जो आपकी खरोष्ठी आपकी जो स्क्रिप्ट है वो आपकी वो कब की है आपकी, जबकि आर्यंस आए क्या आए थे आपके इंडो आर्यंस के टाइम की बात है, ठीक है। तो जो आपके जो इंडो आर्यंस थे आपके, वो कब आए थे? वो आपके वैदिक काल में आए थे आपके, ठीक है ना। तो वैदिक काल का जो टाइम, टाइम फ्रेम है वो कत-, कितना है वो कोई बता सकता है मेरे को? Which is the largest Brahmi book, ठीक है। पहले इसे बात करें, इसका इसका आंसर देते हैं। तो जो आपके इंडो आर्यन थे वो आपके वैदिक काल के आसपास आए थे और, अ, तो जो इसका डिक्लाइन था इसका six twenty six hundred BC से लेके सेवनटीन हंड्रेड तक कहते हैं, जो पूरी वैनिश हुई थी वो ऑलमोस्ट ट्वेल्व हंड्रेड बीसी तक हुई थी। तो उसके बाद आपका वैदिक कल्चर आया था, ठीक है ना। तो आपकी जो खरोष्ठी है वो आपके इंडो आर्यंस हैं आपके, उनके टाइम किया, तो ऑप्शन ए हो जाएगा गलत, ठीक है। फिर ब्राह्मणी के बारे में, भाई ब्राह्मणी लैंग्वेज के बारे में कौन-कौन जानता है, पहले इस चीज़ के ऊपर बात करते हैं। कोई क्वेश्चन थोड़ा इंटरेस्टिंग है तो देखते हैं इसके बारे में। बताओ भाई, आंसर तो दो यार। नितिन गोस्वामी बहुत सही बात है भाई, Brahmi was oldest text book. तो जो आपकी ब्राह्मणी है भाई वो थर्ड सेंचुरी के रिलेटेड है आपकी, ठीक है। और जो आपके साउथ ईस्ट, साउथ ईस्टर्न जो आपके एरिया है वहाँ की ये लैंग्वेज है ये, तो साउथ ईस्ट एशिया की है आपकी, और थर्ड सेंचुरी में है। तो ऑब्वियस सी बात है भाई, अ, बीसी वहाँ पर है और थर्ड सेंचुरी, तो ये भी नहीं होगा। तो आपकी बोस्ट्रोपेडन है, ये आपकी जो स्क्रिप्ट है आपकी, ये असल में इसका मीनिंग है कि किसी चीज को एक लिपि में लगाना, ठीक है ना। तो एक ये आपकी लैंग्वेज राइटिंग स्टाइल है आपकी ये। और मैंने आपको कल एक चीज बताई थी कि जो इनकी जो लैंग्वेज थी हम उसको डिकोड नहीं कर पाए, ठीक है ना। तो तुम ही सही बताओ कशिश झा, बिल्कुल सही बात है भाई, तुम्हारा सही आंसर, ठीक है ना। तो जो इसका आंसर है ये है। तो मैंने आपको कल एक चीज बताई थी, जो इनकी लैंग्वेज थी हम उसको डिकोड नहीं कर पाए अभी तक, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए भाई, which of the following site give the evidence of dockyard? <coughs> Sir आपके चैनल पर दोनों टाइप के बच्चे पढ़ते हैं, हिंदी और इंग्लिश, कल से हिंदी मीडियम भी प्लीज। अमन जी मैंने आपकी बात भाई सुन ली और मैं समझ रहा हूँ भाई आपके ऊपर क्या बीत रही है। बिल्कुल मेरे साथ भी बहुत बच्चे थे जब मैं पढ़ता था जो हिंदी मीडियम से, इश्यूज होते हैं भाई। कल से मैं लिटरली ट्राई करूँगा कि आपको ये चीज़ फील ना हो, ये इंग्लिश में तो यहाँ हिंदी में भी आपके लिए ट्रांसलेट करके मैं लेके आ जाऊँ चीज़ों को, ठीक है ना। कल से भी हम वैसे भी हम पी वाई, अ, पी वाई क्यू करने वाले हैं। कल से थोड़ी क्लास की टाइमिंग चेंज हो सकती है, तो एक बार मैं पहले बता देता हूँ, क्योंकि कल हम हिस्ट्री प्लस पॉलिटी की दोनों की क्लास एक साथ लेंगे, ठीक है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। गॉट it भाई? सी लोथल चांदूदारो, कोई लोथल कह रहा है, कोई चांदूदारो कह रहा है, देख लेते हैं भाई आंसर क्या है। क्या है भाई? ए। अब जिन लोगों का ए है भाई वो सही है।
देखो भाई कहाँ पर है एविडेंस डॉकयार्ड का, लोथल में है। चांदहुदारो सिटी विदाउट सिटाडेल है भाई, ठीक है ना। तो जो लोग बता रहे हैं कि चांदहुदारो इसका आंसर है, तो एक बार वो भैया थोड़ा क्रॉस वेरीफाई कर लें चीज़ों को, ठीक है। और जिन्होंने लोथल दिया आंसर उनको बढ़िया है। बताओ भाई सील के बारे में बताओ, मदर गॉडेस की कहाँ से मिली थी? अभी अरे आंसर तो मैंने बता ही दिया है इसमें, तो ठीक है भाई हड़प्पन से आई थी सील, ठीक है ना। बताओ भाई question. Mostly bead were made up of. Aman भाई हिंदी में नहीं। ऋतिक शर्मा भाई उसकी बात भी सही है अमन की कि भाई अगर वो इनकेस अगर हिंदी मीडियम से वो पढ़ा हुआ है तो भाई उसके थोड़ा बहुत इश्यूज होते हैं, तो आपको भी ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि भाई आ-, बच्चा यहाँ हर तरह का बच्चा है, इंग्लिश मीडियम से भी है, हिंदी मीडियम से भी है, ठीक है ना। तो मोस्ट प्रोबेबली कल से अमन जी ट्राई करेंगे कि हम दोनों लैंग्वेज में लेके आएँ, तो आपको भी दिक्कत ना हो और आप भी फटाफट आंसर दे पाएँ, ऐसे ही बच्चे दे पा रहे हैं, ठीक है ना। नितिन गोस्वामी ए टेराकोटा, भाई टेराकोटा से कहीं बनते हैं सब चीज। फोर एस का अंदर स्टीएटाइट, टेराकोटा, जैस्पर, लेपिस। जैस्पर मैंने क्या बताया था आपका, ये जेम स्टोन है आपका, ये जैस्पर एंड लेपिस और जेम स्टोन है आपके। और ये मोतियों के बारे में बात करता हूँ, मोती कभी टेराकोटा से बनते ही नहीं है, ठीक है। अब भाई एक चीज मैं आपसे एक, अ, फिलहाल तो ये टॉपिक तो कंप्लीट हो गया अपना, और कोई क्वेश्चन है नहीं, ठीक है। अब ये बताओ, कल से हम लेके आएंगे हिस्ट्री एंड पॉलिटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो आपके एनडीए में आए हैं। अब ये बताओ, मेरे हिसाब से तो भाई NDA plus CDS plus CAPF, क्योंकि भाई दोनों ये तीनों का पेपर भाई कंडक्ट कराती है यूपीएससी, ठीक है। तो क्वेश्चन जो है ऑलमोस्ट होते हैं सेम, क्वेश्चन का लेवल सेम है, क्वेश्चन का पैटर्न सेम है। तो क्या इन तीनों के क्वेश्चन लेके आऊं या खाली स्पेशलाइज एनडीए के लेके आऊं? अब मुझे इसके बारे में थोड़ा बताएं, अभी टाइम है तो थोड़ा बात कर लेते हैं, क्योंकि कल से कुछ चीज थोड़ा चेंज करने की सोच रहे हैं हम। गॉट it भाई? तो ये बताओ कि क्या नाम है, अ, क्वेश्चन, अ, खाली एनडीए के लोग हैं आप लोग या फिर एनडीए, सीडीएस या सीएपीएफ के भी लोग हैं, बताओ।
सर पॉलिटी की क्लास का टाइम बता दो। रितिका बच्चे ट्राई करेंगे कि हम हिस्ट्री और पॉलिटी को साथ में लेके चलें, सिर्फ एनडीए के। अमन जी एक चीज़ मैं बता देता हूँ, कभी आप एनडीए और सीडीएस क्वेश्चन देखना काफ़ी हद तक टैकल करते हैं सेम सेम, तो उससे क्या है कि आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चन करने को मिल जाएंगे यहाँ पर। बिल्कुल कशिश जी, मैं भी तीनों के ही सोच रहा हूँ, ठीक है ना। तो वैरायटी ऑफ क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको सॉल्व करने के लिए, इनकेस अगर मैं तीनों के लिए लेके आता हूँ। बाकी आपकी चॉइस है, अगर आपको खाली एनडीए के चाहिए तो मैं एनडीए के लिए आऊँगा, अगर आपको तीनों के चाहिए तो मैं तीनों के लिए ले आऊँगा। Got it? ठीक है भाई, तो फिर आगे के जो फर्दर टॉपिक्स हैं हम उनको क्वेश्चन के थ्रू सॉर्ट आउट करेंगे, ठीक है। और जो चीज़ मुझे लगे कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसके लिए एक अलग से टॉपिक उठा के कोई भी एक लेक्चर ले लेंगे, ठीक है। और मॉडर्न इंडिया की मैं बात करूं तो बेसिकली मैं ट्राई करूंगा मॉडर्न इंडिया को एक क्रक्स मतलब चार पांच वीडियो में बना के आपको शॉर्ट आउट करवा दूं, ठीक है। तीनों के, ठीक है ना, तीनों के लिए आएंगे, चलो कल से तीनों के लिए ले आएंगे। गॉट it sir, तीनों के लिए करें। तो भाई आज का सेशन कैसा लगा? तो भाई अच्छा लगा हो तो भाई लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब हमारा आपका हम सबका चैनल NDA Adda247, ठीक है। और जुड़े रहिए हमारे साथ। सिलेक्शन भाई ट्राई करेंगे यहीं से निकल जाए, मेहनत कर रहे हैं, सिलेक्शन भी यहीं से ही होगा डेफिनेटली, ठीक है। तो कोई दिक्कत किसी को? ओके सर, ठीक है ठीक है। कोई दिक्कत किसी को, किसी टॉपिक में कोई इशू आ रहे हैं जनरल स्टडीज से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में, या कुछ इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ पूछनी है तो भी पूछ सकता है। Thanks sir, अगर हमारा जॉब है भाई ये मस्त। भाई किसी को किसी टॉपिक में कोई इशू आ रहे हैं, स्पेशली गेट वाले सेशन आपका जो है आपका जीएटी वाला जो आपका एरिया है, और स्पेशली उसमें भी आपका जनरल स्टडीज वाला जो एरिया है, कुछ चीज़ समझ नहीं आ रही है तो बिल्कुल पूछ सकता है। ओ या या ये दिल मांगे मोर, हिंदी मीडियम नोट्स। अमन जी आपकी बात सुन ली मेरे भाई, कल से ट्राई करेंगे बिल्कुल। क्लियर है भाई? करें फिर सेशन को ओवर, या कोई डाउट है? क्योंकि कल जब सेशन ओवर किया था जब डाउट आ रहे थे बच्चों के। सर पॉलिटी टाइमिंग डिफर नहीं हो सकती, पॉलिटी टाइमिंग भाई मैं सोचता हूँ इसके लिए, मुझे आज, आज का टाइम दीजिए, मैं कल पहली क्लास जो हुई ग्यारह बजे इसके ऊपर जरूर एक निर्णय लेके आऊँगा पक्का, डेफिनेटली, ठीक है ना। तो पॉलिटी का भी करते हैं, पॉलिटी नो डाउट भाई, पॉलिटी में हम ट्राई करेंगे खाली जो मोस्ट आपके रिलेवेंट टॉपिक हैं उनके बारे में बात करें, लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड, ठीक है, इसको समझा देते हैं भाई। अमन जी एक मिनट लाइन रुकिए भाई, समझा देते हैं आपको लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड भी। भाई ये अर्थ है अपनी, ठीक है, ये दो लाइन से समझाता हूँ आपको, ठीक है ना। ये आपकी अर्थ है, आपने देखा होगा, जब देखा होगा आपने अर्थ को कि अर्थ में कुछ लाइन ऐसी हैं और कुछ लाइन ऐसी हैं, सीधी हैं, कुछ लेटी हुई हैं, ठीक है ना। तो जो आपकी लैटिट्यूड होती है आपकी, ये आपकी भाई ले, लेटी, तो लेटी हुई लाइन मतलब जो आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है। और जो आपकी लॉन्ग है, लॉन्गिट्यूड, वो आपकी ये वाली लाइन है जो आपकी वर्टिकल ही है, ठीक है। तो ये होते हैं भाई latitude and longitude. Latitude and longitude की अगर नीड की हम बात करें तो भाई दोनों की इंपॉर्टेंस इतनी ज़्यादा है कि हमें अगर कोई एग्जैक्ट लोकेशन टैप करवानी है तो हम बिना दोनों की मदद के लोकेशन टैप नहीं करवा पाएंगे। जो आपकी जीपीएस है या फिर जो आप मैप यूज करते हैं वो किसी एग्जैक्ट लोकेशन को नहीं जानता है भाई वो, ठीक है ना। वो किसी प्लेस के नाम को नहीं जानता है, वो किसी प्लेस की लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड और उसकी जो डायमेंशन है ना उस पर काम करता है वो, ठीक है भाई। क्लियर है यहाँ तक अमन जी? सर हिस्ट्री से कितने क्वेश्चन आते हैं? भैया हिस्ट्री से आपके आते हैं, हिस्ट्री की अगर मैं बात करूं तो आपके ये आपका एंशिएंट है, ये आपका मिडेवल है, ये आपका मॉडर्न है, ठीक है ना। ये आपका मॉडर्न, ये मिडेवल आपका। एंशिएंट से ऑलमोस्ट तीन से चार क्वेश्चन आते हैं, तो एवरेज हम तीन ले लेते हैं। सेम आपका मिडेवल से भी दो से तीन क्वेश्चन आते हैं। मेजर क्वेश्चन ये प्रोबेबिलिटी आपके मॉडर्न से आती है, ऑलमोस्ट दस से बारह क्वेश्चन आपके मॉडर्न से ही आ जाते हैं आपके, ठीक है ना। मॉडर्न से भी अगर आप थोड़ी चीज़ को बाइफर्गेट करें तो आपका जो गांधीयन एरा है आपका कब से, जब वो उन्नीस पन-, उन्नीस सौ पंद्रह में जब वो आते हैं भारत और टिल आपका नाइनटीन फोर्टी सेवन तक, तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट टाइमलाइन हो जाती है जहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं हाईली। गॉट it, clear है भाई? तो हिस्ट्री के क्वेश्चन ये हैं। थोड़ा मैं बताऊंगा जो कुछ जो असेंबलीज या कोई एसोसिएशंस बने थे, जैसे तत्वबोधिनी सभा है, ऐसी जो भी एसोसिएशन है इनके बारे में मैं एक चार्ट ले आऊंगा, क्योंकि हर साल एक क्वेश्चन उसमें से आता ही आता है। क्लियर भाई? तो हिस्ट्री में भाई ये है ऑलमोस्ट आपके पंद्रह से अठारह क्वेश्चन आते हैं, कहीं कहीं वेरी कर जाता है, बीस तक पहुंच जाते हैं। तो ऑलमोस्ट ये लेके चलिए। तो एंशिएंट, मिडिवल, मॉडर्न, ठीक है ना। मिडिवल में भी अगर बात करें तो आप दिल्ली सल्तनत और भक्ति मूवमेंट और आपका, आपका, आपका क्या नाम है, मुगल एम्पायर, जो आपके अर्ली मुगल्स हैं, ये तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं आपके। सर बायोलॉजी की क्लास नहीं हो रही है, कौन पढ़ाता है बायोलॉजी आपको? भाई बायोलॉजी की क्लास नहीं हो रही तो भाई ये भी तो है ना कि, अ, चलो मैं बात कर लूंगा फिर भी। जय हिंद गुरुजी कब से स्टार्ट होगी? भाई बायोलॉजी की मैं बताऊं, खाली आप एक काम करो, NCERT class ninth and class tenth, almost मेरे हिसाब से टोटल मिला के सात से आठ चैप्टर हैं, ठीक है ना, उस पर ध्यान दो। और एक चीज़ मैं बता दूं आपके बायोलॉजी के लिए, जो आपका एनिमल, जो आपका किंगडम वाला जो आपका है आपका, ठीक है, उसमें आपके फाइलम के बारे में बहुत सारी चीज़ दी गई हैं कि एंथ्रोपोडा है और दो तीन अलग अलग चीज़ें, ठीक है ना। तो उसमें क्या करना है आपको, उनके जो एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, उसमें क्या कहता है, जैसे कोई सिलोमेट है, ठीक है, उसका वर्टेब्रा है उसका, ठीक है ना, तो क्वेश्चन उन्हीं चीज़ों पे बनते हैं हमेशा। तो आप एक काम करो, गो थ्रू करो अपने एनसीईआरटी को। बाकी मैं पूछता हूँ कि जो आपकी बायोलॉजी क्लास क्यों नहीं चल रही है। सर फिजिक्स एंड केमिस्ट्री की तो समीर सर पढ़ा रहे हैं, बिल्कुल समीर सर बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, मैं भी देख रहा था उनकी क्लास, तो बने रहिए उनके साथ, वो भी मतलब नैया पार लगवा देंगे आपकी, टेंशन मत लो, बहुत अच्छे और स्पेशलाइज टीचर हैं हमारे, ठीक है। तो भाई बायोलॉजी में तो एक तो ये हो गया आपका किंगडम वाला एरिया, दूसरा जो आपके जितने भी ह्यूमन सिस्टम है आपके, ठीक है, चाहे आपका डाइजेस्टिव सिस्टम है, एंडोक्राइन सिस्टम है, आपका स्केलेटन है, आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है, ठीक है, इनके बारे में आप पढ़ो। एक I think class ninth में एक चैप्टर है सेल के बारे में, if I am not wrong, chapter का नाम देख लेना, सेल के नाम से, सेल एंड इट्स ऑर्गेनेल्स के नाम से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ऑलमोस्ट दो से तीन क्वेश्चन हर साल आ रहे हैं, हर साल, मतलब साल में दो बार पेपर कंडक्ट हो रहा है तो छह क्वेश्चन आ रहे हैं हर साल इसी स्पेशल एरिया से, ठीक है। सेल वाला हो गया, और जो चौथा हो गया आपका वायरस एंड डिजीजेस हो गया आपका, वायरस एंड डिजीज जो भी हैं उसके, कि वायरस कौन सा है कौन सा नहीं है, ठीक है, तो उसके बारे में कैसे हम क्योर करेंगे, और विटामिन एंड मिनरल्स, ठीक है। और साथ के साथ आप प्लांट के बारे में और पढ़ लीजिए, plant and animal and its tissue, ठीक है ना, टिश्यू देख लेना कि प्लांट में कौन सा होता है, कि इसमें स्टेमिन कौन सा होता है, सेपल कौन सा होता है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कौन सा होता है, एंथर कौन सा होता है, ठीक है ना। तो इन चीज़ों के ऊपर बिल्कुल सेल डिवीजन क्वेश्चन यहीं से बनते हैं, ज़्यादा इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है। एनसीईआरटी उठाओ, ठीक है, और क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ के क्वेश्चन उठा लो। भाई जो चीज़ मैं सबके सामने कर रहा हूँ, बैट के साथ कह सकता हूँ, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन जो आपका बायोलॉजी का है वो आपका एनसीईआरटी से ही आता है, एक क्वेश्चन बाहर से नहीं आता। नहीं तो जब जिस दिन एनालाइज करवाएंगे उस दिन पे, पेज के साथ आऊंगा उस दिन, ठीक है ना। तो माइंड my words, biology के लिए एनसीईआरटी से बेस्ट बुक नहीं है, कहीं मत भागो आप लोग। और बताओ भाई कोई दिक्कत? बायोलॉजी हो गया आपका, हिस्ट्री हो गया, और किसी कोई किसी सब्जेक्ट में कोई क्लियर है भाई?
तीन से आठ क्वेश्चन आते हैं भाई बायोलॉजी से। क्या नाम है आपका? कशिश। भाई साइंस का जो आपका पोर्शन है आपका, तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं फिजिक्स से, then after आते हैं केमिस्ट्री से, then after आते हैं बायो से आपके, ठीक है। फिजिक्स में ऐसी चीज है भाई कि कुछ क्वेश्चन न्यूमेरिकल बेस आते हैं तो थोड़ा बहुत हम घबरा जाते हैं, ठीक है। पर जो आपका केमिस्ट्री एंड बायो, बायो वाला जो आपका एरिया है, ये वो वाला एरिया यहाँ से आपको क्वेश्चन निकालने ही निकालने हैं, क्योंकि यहाँ ये वो एरिया जहाँ से मैक्सिमम लोग क्वेश्चन को सही करके नंबर निकालते हैं अपने। तो ये मानो कि ऑलमोस्ट अगर जैसे इस साल पिछले साल चालीस क्वेश्चन आए थे तो ऑलमोस्ट पंद्रह क्वेश्चन यहाँ से आए थे और रिमेनिंग पंद्रह यहाँ से आए थे। तो किसी ने यहाँ से सात से आठ क्वेश्चन भी कर लिए, न्यूमेरिकल ज़्यादा थे और ऑलमोस्ट यहाँ से बारह क्वेश्चन कर लिए, तो उसकी प्रोबेबिलिटी चांसेस की ज़्यादा हाई है कि वो अपना सिलेक्शन सिक्योर करे आपका। ज्योग्राफी से कितने क्वेश्चन आते हैं भैया? ज्योग्राफी से आपके ऑलमोस्ट अठारह से बीस क्वेश्चन आते हैं, जिसमें मैक्सिमम क्वेश्चन आपके इंडियन ज्योग्राफी से आते हैं आपके, ठीक है। और जो थोड़े बहुत हैं वो आपके वर्ल्ड से आते हैं। एक बेसिक एवरेज लिया जाए तो आपके दस से बारह क्वेश्चन इंडियन ज्योग्राफी से आते हैं और छः से आठ क्वेश्चन आपके वर्ल्ड ज्योग्राफी से आते हैं। और बताओ <coughs> और कोई डाउट? सर क्लास इलेवेंथ की मैथ एनसीईआरटी पढ़ने, भाई मैथ्स के बारे में भाई मैथ के सर से बात करना भाई, मैथ्स के लिए तो बहुत बहुत सॉरी, अपना मैथ्स का थोड़ा हाइट टाइट है अपना। सर न्यूमेरिकल कितने रहते हैं किसमें? फिजिक्स में भाई फिजिक्स में ऐसे कुछ यूपीएससी ने डिफाइन नहीं करा है कि कितने न्यूमेरिकल होते हैं। पंद्रह क्वेश्चन आ रहे हैं फिजिक्स से तो भाई पंद्रह न्यूमेरिकल हो सकते हैं, पंद्रह फैक्चुअल भी हो सकते हैं, ठीक है ना, और पंद्रह कॉन्सेप्चुअल भी हो सकते हैं। पर बेसिक चीज मैं आपको एक बताऊं कि फिजिक्स को टैकल करने के लिए, बाकी समीर सर ज़्यादा अच्छा बताएंगे, फिर भी मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि, अ, एनडीए में, अ, जो क्वेश्चंस आते हैं वो फैक्चुअल थोड़े ज़्यादा आते हैं, मतलब कॉन्सेप्चुअल जो होते हैं। जैसे पूछ लेता है कि टीआईआर जो होता है इसमें, ठीक है, तो इसमें जो आपकी जो रे है, आपकी जो रे यहाँ से आ रही है वो थोड़ी बेंड होगी यहाँ पर, तो क्यों होगी? अब इसके एग्जाम्पल्स क्या है यहाँ पर कि अगर हमें कोई सिक्का एक बकेट के अंदर है और यहाँ पानी है तो इस सिक्का में ऊपर दिखेगा या सबमर्ज दिखेगा, तो जो एप्लीकेशन बेस्ड चीज़ होती है ना, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन आया था I think NDA दो हज़ार बीस में आया था, सोनार के ऊपर आया था, उसके सॉरी डोपलर इफेक्ट के बारे में आया था। अब डोपलर इफेक्ट का एक एप्लीकेशन है कि कोई भी एक व्हीकल जो ट्रेवल कर रहा है तो हम उसे उसकी स्पीड मेजर कर सकते हैं। तो ऑप्शन आया था उसके अंदर डोपलर इफेक्ट की किसके किसके थ्रू है। तो मोस्टली एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं।
सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट न्यूमेरिकल आते हैं। ऋतिक शर्मा भाई आ, इस चीज़ के लिए आप समीर सर से एक बार बात करें। बाकी जो मैंने एक क्रक्स चीज़ है मैंने आपको वो बताई है कि जो बायोलॉजी में सॉर्ट आउट नहीं हो पा रही है चीज़, तो आप कैसे उसको रेक्टिफाई करेंगे, ठीक है ना। तो वो चीज़ पर थोड़ा ध्यान दें। बाकी कोई दिक्कत मेरे साथ लगेगी नहीं। बाकी आज का सेशन करते ही ओवर। बाकी हम सब हमारे साथ जुड़े रहिए। बाकी कोई क्वेरी है तो भाई एनडीए अड्डा की टीम आपके साथ एट इंस्टेंट तैयार है, ठीक है ना, हर तरह से। बाकी पढ़ते रहिए। अभी समीर सर आएंगे भाई, गजब पढ़ाते हैं बिल्कुल तीन बजे, आओ केमिस्ट्री पढ़ते हैं, ठीक है ना। सर इंग्लिश की book word power made easy कैसे पढ़ें? वर्ड पावर मेड इजी भाई बहुत हल्की किताब है पर बहुत मोटी किताब है वो, मैंने भी पढ़ी है पर अब तक कभी कंप्लीट नहीं हुई। आ, मेरे हिसाब से उतनी ज़रूरत नहीं है। कुछ चीज़ एरिया है इंग्लिश के अंदर, जैसे आपका एक जंबल वाला एक आता है आपका, एक पैराजम्बल आता है आपका, ठीक है, और एक आपका आता है स्पॉटिंग एरर आता है। तो कुछ एरिया है आपकी जो इंग्लिश मैडम पढ़ाती हैं, I think कौन वैशाली मैम पढ़ाती हैं, कौन पढ़ाती हैं आपको, तो जो भी आप पढ़ाती हैं एक, एक बार उनसे गाइडेंस ले लीजिएगा इसके बारे में, वो बता देंगे आपको, ठीक है ना। वैसे मेजर तो तीन चार चीज़ ही हैं, तो ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बाकी ये दो तीन चीज़ तो मेरे हिसाब से जो आपकी पैराजम्बल और आपके जो जम्बलिंग वाले हैं आपकी, इसके लिए तो आप प्रीवियस क्वेश्चन देखना ज़्यादा बढ़िया रहेगा। Bye sir, bye sir. Sir वो बुक किस लिए है भाई? Word power made easy knowledge को ग्रैब करने के लिए है, मतलब बहुत अनंत नॉलेज है उस किताब के अंदर, ठीक है भाई। चलिए फिर करते हैं भाई सेशन को ओवर। जानवी मैम, ठीक है, जानवी मैम से मैं बात करूंगा और आप ही बात कर लेना, बता देंगी जो भी शॉर्ट आउट्स हैं, ठीक है ना। ठीक है फिर करें भाई, जय हिंद सभी को। पढ़ते रहे आराम से, प्रीवियस क्वेश्चन लगाते रहे, बाकी कोई दिक्कत है तो एनडीए है आपके साथ, अड्डा आपके साथ है, ठीक है ना। चलिए फिर करते हैं भाई, बाय बाय।